दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर रजनीश कर्ण और आज मैं आपको सिखाऊंगा एक वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर के बारे में जिसका नाम है Kinemaster. दोस्तों आप देख सकते हैं कि जैसे मैं जहां बैठा हूं मेरे पीछे की स्क्रीन जो है वो चेंज होती जा रही है। अभी देखिए ये चेंज हुई, फिर पीछे का स्क्रीन मतलब पीछे का बैकग्राउंड जो है वो चेंज हुआ। तो ये कोई जादू नहीं है, बल्कि ये हमने कैसे किया ना मैंने अलग अलग लोकेशन पे जाके इसको शूट किया है, बल्कि ये कमरे में ही शूट किया गया है। ये वीडियो एडिटिंग कहलाता है। इसको हम कैसे कर सकते हैं ये आपको सिखा, ये मैं आपको सिखाऊंगा, वो है Kinemaster. Kinemaster एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है जिसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, लेकिन वो सारे फीचर्स आपको अपने आप सीखने पड़ेंगे या धीरे धीरे आपको जानेंगे। तो सबसे पहले मैं Kinemaster का एक बेसिक वीडियो आपको बना के आज बता रहा हूं कि इसमें बेसिक, जैसे आपने कोई वीडियो रिकॉर्ड किया है, कोई लेक्चर रिकॉर्ड किया है अपने कैम वीडियो अपने मोबाइल स्क्रीन की मदद से, तो उसको कैसे हम एडिट करें, या दो वीडियो को हम जब ऐड करते हैं तो वो दो वीडियो को ऐड करके कैसे कर सकते हैं। तो ये जो Kinemaster का जो वीडियो ट्यूटोरियल है वो तीन पार्ट में होगा। सबसे पहला जो है जो मैं आज भी बता रहा हूं वो है बेसिक, उसके बाद हम इसके एक एडवांस वर्जन में चलेंगे, और तीसरा जो वीडियो होगा वो होगा वीडियो का Kinemaster का क्रोमा फीचर, जिसकी मदद से ये पीछे के स्क्रीन को हम चेंज कर सकते हैं, पीछे के बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम सीखते हैं बेसिक। अगर Kinemaster पे ही पूरे वीडियो बनाए जाएं, Kinemaster के सारे फंक्शंस को बताया जाए, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ट्यूटोरियल है। तो लेकिन हमें उतने ज्यादा आवश्यकता नहीं होती। अगर आप टीचर हैं और आपको सिंपल वीडियो रिकॉर्ड करना है अपने स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए, तो आपको बेसिक फीचर से भी काम हो जाएगा। अगर आपने मोबाइल से कहीं शूट करना है और उसमें अगर आपको वीडियो एडिट करना है या आप उसके पीछे के बैकग्राउंड को चेंज करते हैं, तभी आपको ये तीसरे इसकी फीचर क्रोमा फीचर की जरूरत पड़ती है। तो आइए सबसे पहले हम आज सीखते हैं Kinemaster का बेसिक।
दोस्तों वीडियो बनाने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट एप्लीकेशन जिसकी हमें ज़रूरत पड़ती है वो है कोई भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर। ये वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर बहुत सारे अवेलेबल हैं, Kinemaster, फिल्मोरा, पावर डायरेक्ट, ऐसे न जाने कितने वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से आपने जो वीडियो रिकॉर्ड किया है उसको हम एडिट कर सकते हैं, उसमें कुछ टेक्स्ट डाल सकते हैं, या जो भी आपने नोट्स बनाया है या जो भी आपने एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर की मदद से जो आपने लेक्चर रिकॉर्ड किया है उसको हम यूट्यूब पे या दूसरे किसी फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या किसी भी चैनल पे हम उसको अपलोड कर सकते हैं। तो आज हम सीखते हैं कि कैसे हम इसकी Kinemaster भी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। वैसे तो Kinemaster सीखने के लिए इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत फीचर्स हैं, लेकिन जितना एक टीचर को या किसी यूट्यूबर को जो बेसिक चीज़ें चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है उसको मैं आज यहाँ एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले जा कर के हम Playstore पे जाएंगे और वहाँ पे हम सर्च करेंगे Kinemaster, K I N E M A S T E R. जैसा आप देख पा रहे हैं दोस्तों, Kinemaster सबसे पहले आ चुका है। इसको हम इंस्टॉल करते हैं। तो मेरे मोबाइल में ये पहले से ही इंस्टॉल है। आपके पास अगर इंस्टॉल ना हो तो पहले आप इसको इंस्टॉल कर लें। Kinemaster के दो वर्जन अवेलेबल हैं, एक है Kinemaster का फ्री वर्जन और एक है Kinemaster प्रो। इन दोनों में फ़र्क क्या होता है कि जो प्रो वर्जन है वो पेड वर्जन है, उसके लिए आपको कुछ पैसे पे करने पड़ते हैं, और फ्री वर्जन जो है उसके लिए उसमें कुछ पैसे पे नहीं करने पड़ते, आप उससे फ्रीली काम कर सकते हैं। तो भाई जब कोई चीज़ फ्री में अवेलेबल है तो फिर उसके लिए पैसे क्यों पे करना? ऐसा इसलिए कि जब भी आप वीडियो बनाएंगे अगर फ्री वर्जन से, तो फीचर्स तो लगभग सब वैसे ही हैं जैसा फ्री में है वैसा ही प्रो में है, लेकिन प्रो वर्जन में कहीं भी कंपनी का लोगो नहीं आता, मतलब वीडियो में कहीं भी लिखा नहीं होता कि ये मेड विथ Kinemaster, जबकि ये फ्री वर्जन पे ये लिखा हुआ आता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप प्रोफेशनली वीडियो अपडेट करते हैं जहाँ पे आप चाहते हैं कि उस पर लोगो ना आए तो आप प्रो वर्जन परचेज करें, अदरवाइज फ्री वर्जन से भी कोई परेशानी नहीं है। वीडियो के ऊपर में कोने में एक जगह लिखा होगा कि मेड विथ Kinemaster.
अब जैसे ही Kinemaster को हम ओपन करेंगे तो ऐसा एक इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आप कोई भी ट्यूटोरियल अगर इससे रिलेटेड देखना चाहते हैं यूट्यूब पे, तो जो Kinemaster ने अपलोड किए हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं। जब आप पहली बार Kinemaster अपलोड करेंगे तो ये जो राइट हैंड साइड पे, पे बहुत सारे ऐसे इमेजेस दिख रहे हैं वो आपको नहीं दिखेंगे, वो ब्लैंक होगा। मैंने चूंकि बहुत पहले से Kinemaster download कर रखा है और इसमें बहुत सारे वीडियो को एडिट कर चुका हूँ, तो इसलिए वो राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आ रहा है। आपको नया प्रोजेक्ट बनाने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पे प्लस वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही प्लस पे क्लिक किया तो आप देखिए यहाँ पे आ रहा है सेलेक्ट एस्पेक्ट रेशियो, कि अब आपको ये वीडियो किस साइज में बनाना है, sixteen is to nine, nine is to sixteen, one is to one. सबसे जो स्टैंडर्ड यूट्यूब के लिए अगर बनाते हैं तो वो सिक्सटीन इज टू नाइन के एस्पेक्ट रेशियो में बनाते हैं, या अगर आपको पोर्ट्रेट में चाहिए तो नाइन इज टू सिक्सटीन में बनाते हैं। फेसबुक या इंस्टाग्राम के लिए कोई वीडियो बनाने के लिए जनरली वन इज टू वन के इस्तेमाल किया जाता है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये मोबाइल पे किस तरीके से इसको दिखाना है। तो अभी मैं सिक्सटीन इज टू नाइन को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
तो देखिए ये ऐसा एक इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। अब अगर आपको कोई नोट्स एक्सप्लेन करना है जो आपने एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर की मदद से डाउनलोड कर रखा है, तो सबसे पहले आप देखिए कि राइट हैंड साइड पे जो चीज़ें दिख रही हैं, एक है media, audio, layer and voice. एक एक फंक्शन के बारे में बताता हूँ जो सबसे बेसिक है। हम जैसे ही मीडिया पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल की गैलरी खुल जाएगी और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। अब जैसे अगर आपने एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर पे आपने कोई नोट्स बना के रखा है, तो मैं ऐसे तो देखता हूँ कि एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर जो है, जैसे ये क्लिक किया, इसमें बहुत सारे नोट्स हैं। अगर आपने, आपको अगर हैंड रिटन नोट्स जो हैं वो अगर एक्सप्लेन करना है तो जैसे इसको क्लिक किया, आप ओके किया तो ये ऐसा आया। अब अगर आप इसको देखें प्ले करके, प्ले करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ के ये ऊपर वाला जो बटन है इसको हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐसा फिर से वापस आएगा। अब देखिए ये जो नोट्स हमने जो यहाँ पे लिया है वो अब ऐसा आ रहा है इस तरीके से कि वो लिखावट में उल्टा है। अब हम इसको चेंज कर सकते हैं कैसे, कि जैसे हम इस वीडियो को सेलेक्ट करें, ये जो एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर से बना है, फिर क्लिक करते ही ऐसा ऑप्शन आता है। इसमें आप देखिए एक रोटेट मिररिंग का ऑप्शन है, इसको हमें क्लिक करना है। रोटेट मिररिंग को, इसको जैसे हम क्लिक करते हैं तो देखिए ऐसा रोटेट का ऑप्शन आ रहा है। तो हम जैसे इसको इस तरीके से क्लिक करते हो देखिए ये आपके पूरे स्क्रीन पे आ गया। अब हम यहाँ से इसको चाहें तो अब इसको प्ले करके हम एक्सप्लेन कर सकते हैं।
आज हम ट्रांसफार्मर की क्या ज़रूरत पड़ती है।
ये देखिए, तो आपने ये देख लिया कि इस तरीके से हम इसको इमेज को ऐसा टिल्ट कर सकते हैं, घुमा सकते हैं। तो अगर आपने स्कैनिंग में कुछ गड़बड़ भी कर दिया है, अगर कैम स्कैनर में कि आपने ठीक से ध्यान नहीं रखा कि आपने इसको पोर्ट्रेट या लैंडस्केप में, तो आप इस तरीके से इसको इमेज को आप टिल्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे, यहाँ पे अब देखते हैं इसके बाद नेक्स्ट अगर इसमें हमको कुछ नया वीडियो ऐड करना है तो इसी पे फिर से हमको क्या करना होगा कि हम मीडिया पे क्लिक करेंगे। मीडिया पे क्लिक करके अगर हम इसमें एक इमेज को ऐड करना चाहते हैं तो अब इसमें से देख लें कि अगर आपको कुछ नया नोट्स का पोर्शन ऐड करना है तो आप जैसे या कुछ आपने अगर वीडियो रिकॉर्ड किया है कैमरे से उसको यहाँ पे डालना चाहते हैं, तो मान लिया मैंने ये एक सेलेक्ट कर लिया, ये इसमें अब ये यहाँ पे ऐड हो गया है। ये बीच में ऐड होने के लिए अब आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो बीच में जो साइन आ रहा है इसको भी हम चाहें तो कुछ यहाँ पे फीचर डाल सकते हैं कि ट्रांजिशन का, जैसे इसको हम क्लिक करते हैं तो ऐसा आया ट्रांजिशन इफेक्ट। तो अगर यहाँ से आप सेलेक्ट करके थ्री डी ट्रांजिशन पे मान लिया हमें कुछ ऐसा क्रैक्ड ग्लास डालना है, तो अब क्या होगा, आप देखिए इसका फीचर जैसे इसको प्ले करते हैं तो यहाँ तक
तो ये था कि क्या ज़रूरत है।
जो जिम के तो ये ट्रांजिशन इफेक्ट था। अब जैसे आपने इस वीडियो को सुना और आपको इस वीडियो में लग रहा है कि कुछ गड़बड़ी है, हमें कुछ पोर्शन कट करना है, तो क्या करेंगे, आप इसको प्ले से सुनेंगे और जहाँ पे आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पे कट करना है तो वहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे हम सीजर का जो साइन बना हुआ है इस सीजर के साइन पे हम क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये कट करने का ऑप्शन आएगा कि trim to left of play head, मतलब ये प्ले हेड हमारा कौन सा कहलाता है, ये जो हमने लाइन यहाँ पे आ रही है इसके लेफ्ट वाले पोर्शन को कट करना है या राइट वाले पोर्शन को, ये पूछ रहा है। तो अगर हम लेफ्ट वाले पोर्शन को क्लिक करते हैं तो ये पोर्शन यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अगर आपके वॉइस रिकॉर्डिंग का वॉल्यूम कम है, आपको ऐसा लगता है कि इसका हमको वॉल्यूम बढ़ाना है, तो आप फिर से यहाँ पे इसको वापस लें। यहाँ पे जब आएगा, अब फिर से अगर जब हम इस वीडियो को सेलेक्ट करेंगे, इसको क्लिक करते हैं, तो देखिए कि यहाँ पे वॉल्यूम का एक ऑप्शन आ रहा है। इस वॉल्यूम वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसके वॉल्यूम अभी ये हंड्रेड परसेंट पे इसको बढ़ाया घटाया जा सकता है। तो ये था इसका फीचर। अगर आपको इस वीडियो में ऐसा लगता है कि बीच में बोलते वक्त कुछ गड़बड़ी हो गई है, आपको इसको यहाँ से हटाना है, तो क्या करेंगे, जहाँ पे हटाना है तो वहाँ पे जाके आप इस प्ले बटन को रोक देंगे, यहाँ पे रुक जाएगा, ये प्ले हेड बीच में आ जाएगा। फिर से इमेज को सेलेक्ट करेंगे। अब जब हम इस सीजर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है आपको यहाँ पे स्प्लिट एट प्ले हेड, यहाँ पे स्प्लिट पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये वीडियो जो है दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। अब आपको जिस पोर्शन से कुछ कट करना है, मान लीजिए इस पोर्शन में हमारे साथ बोलते वक्त कुछ ऐसी गड़बड़ी हो गई है जिसमें इतना पोर्शन कट करना है, तो हमने वहां तक सेलेक्ट किया। अब फिर यहाँ पे फिर सीजर पे गए, लेफ्ट वाले पोर्शन को हमने यहाँ से डिलीट मार दिया।
लोगों की जा रही है या जा चुकी।
अब हमको अगर इस वीडियो में इसका साउंड को बिल्कुल ख़त्म करना है तो हम क्या करेंगे, या इस पर मतलब वॉइस ओवर करना है कि ये वीडियो चल रहा है और आपको पीछे से आवाज़ देनी है, तो उस केस में क्या कैसे करते हैं वो बताता हूँ मैं। जैसे मैं यहाँ पे वापस गया, अब एक मीडिया पे हमने क्लिक किया। अब कोई ऐसी एक कोई इमेज है जिसमें या ऐसा कोई वीडियो है जिसमें आपको आ, कुछ पीछे से वो डालना है, जैसे मैंने यहीं से कोई दूसरा एक आ, वीडियो ले लेता हूँ, जैसे मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे इसमें इसके वॉल्यूम को हम कम करके मिनिमाइज करके इस वॉल्यूम को हम कम ज़्यादा करेंगे। अगर इसको जीरो कर देंगे तो इसमें से बिल्कुल इसका साउंड हट जाएगा। अब हम यहाँ पे जब जीरो करके फिर हम इस पे वापस ऐसे ले करके जाएं और यहाँ पे हम इसके पीछे हम वॉइस डाल सकते हैं। कैसे, वो यहाँ पे जो ऑडियो का सिंबल बना हुआ है, वॉइस का सिंबल बना हुआ है, ये इस वॉइस के सिंबल को हम जैसे इसमें इसके साउंड को हमने हटा दिया है। अब हम यहाँ से इस जगह पे लेकर के वॉइस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ एक ऑप्शन ऐसा आ रहा है, जैसे हम इस पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे जो भी बोलेंगे वो यहाँ पे इस पे रिकॉर्ड होता चला जाएगा। तो अब हमको इस पे जो वो पोर्शन करना है कि ये हमने बेसिक चीज़ें आपको यहाँ पे बता दी। अब हम आते हैं इसके लेयर वाले फंक्शन पे कि लेयर वाला फंक्शन कैसे काम करता है। तो हमने इसको स्टॉप किया। अब हम आते हैं लेयर पे। अगर आपको इस इमेज पे कुछ लिखना है, जैसे कुछ टेक्स्ट अगर आपको यहाँ पे डालना है कि मान लिया कि अबाउट ट्रांसफार्मर एग्जांपल दे रहा हूँ, या जो भी आपको लिखना चाहते हैं कि आप यहाँ पे कि हम कुछ ट्रांसफार्मर के बारे में ये है, आपने यहाँ पे क्लिक किया तो ये ट्रांसफार्मर लिखा हुआ है। देखिए इसको बढ़ा घटा सकते हैं। इस पे हम जब इस पे साइन पे क्लिक करते हैं, ये जो नीचे है स्टेट वाला, तो ये इसके साइज को बढ़ा घटा सकते हैं। अगर हम इसको क्लिक करते हैं जो थोड़ा टिल्टेड एरो है, तो इससे इसको घुमाया जा सकता है, टर्न किया जा सकता है। इसको क्लिक करेंगे तो ये ऐसे टर्न किया जा सकता है। इसका फॉन्ट चेंज करने के लिए सिंपली ये जो कैपिटल ए स्मॉल ए लिखा है, इस पे जाएंगे तो ऐसे बहुत सारे फॉन्ट हैं, आप इसमें से कोई भी फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल के लिए रोबोटो ब्लैक इटैलिक कर लिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो सिंबल बना हुआ है इसमें हमको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करते ही ये सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए ये आ गया। इसका कलर चेंज करना है तो ये जो साउंड सीजर के बगल में जो ये सिंबल बना हुआ है इस पर क्लिक करते हैं। आपको जो भी कलर सेलेक्ट करना है, मेरे मोबाइल में ऐसा इंटरफेस आ रहा है, आपके मोबाइल पे थोड़ा सा डिफरेंट आ सकता है। हमने जैसे रेड कलर सेलेक्ट किया, फिर ओके करने के लिए इस जगह पे हम करेंगे तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। अब ये जो है ट्रांसफार्मर जो हमने लिखा है, आप इसका इन एनिमेशन क्या चाहते हैं, तो जैसे इन एनिमेशन पे क्लिक किया तो ऐसा है पॉप, तो जैसे ट्रांसफार्मर जो है डायरेक्टली पॉपअप हो जाएगा। फेड, तो ये धीरे से ये फेड अप होकर के आएगा। इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, आप एक एक को क्लिक करके देख लें। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये स्लाइड राइट से थोड़ा सा आना चाहिए, स्लाइड लेफ्ट, देखिए ये राइट से लेफ्ट की तरफ ऐसा मूव करता हुआ आएगा। अब यहाँ पे आउट एनिमेशन की बात करें, जैसे कि अगर हमको ये ट्रांसफार्मर पे आउट एनिमेशन ऐसा रखना है कि ये जाए तो कैसे जाए, तो अगर हम फेड करेंगे तो ये धीरे से डिसअपियर होगा। स्लाइड राइट करेंगे तो ये लिखा हुआ जो है राइट की तरफ चला जाएगा। इसके हम स्पीड को चेंज कर सकते हैं। ये नीचे जो लिखा हुआ है जीरो पॉइंट फाइव वन, इसको हम अगर चेंज करेंगे तो ये उस स्पीड से जाएगा। जैसे 2.5 पे सेलेक्ट करते हैं तो बिल्कुल धीरे धीरे वो राइट की तरफ शिफ्ट करेगा। जब तक ये आपके बैकग्राउंड पे ऐसा ट्रांसफार्मर लिखा हुआ जो चल रहा है, ये जब तक है उसका ओवरऑल एनिमेशन कैसा होगा, इसको देखने के लिए जब हम इसमें करते हैं तो ब्लिंक्स हो तो देखिए वो इस टाइप से ब्लिंक होगा। फ्लिकर करेंगे तो ये ऐसा फ्लिक करेगा। आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कौन सा पसंद करना है। स्क्वीजिंग, तो ये ऐसा ट्रांसफार्मर लिखा हुआ है ऐसा स्क्वीज करेगा। रेन कराना चाहते हैं तो ऐसा देखिए, ऐसा लगेगा कि जो आपने पीछे लिखा हुआ ऐसा रेन हो रहा है। स्पिन करना चाहते हैं तो ये ऐसा स्पिन करेगा। तो ये जो है आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपको आ, स्टाइल पसंद आ रहा है आप उसके हिसाब से इसमें कर सकते हैं। अब ये ट्रांसफार्मर जैसे हमने इसको प्ले किया तो अब देखिए यहाँ पे कि जैसे इसको प्ले करेंगे तो ये जितनी देर तक ये है ऐसा फ्लिक करता रह रहा है जो हमने ओवरऑल एनिमेशन सेलेक्ट किया था, लेकिन अब ये डिसअपियर हो गया। आप चाहते हैं कि ये और लंबे समय तक रहे तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे और इस पर हम इसको साइज वो कहाँ तक लेके जाना है वो आप यहाँ पे ला सकते हैं। अब आपको कुछ बोलते वक्त एक इमेज दिखानी है तो हम फिर लेयर पे क्लिक करेंगे, मीडिया पे जाएंगे। अब यहाँ से हमको अगर फ़ोटो सेलेक्ट करनी है, जो फ़ोटो आपके कहीं पे स्टोर है, जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ कि व्हाट्सअप इमेजेज में कोई ऐसी इमेज है जिसको आपको स्क्रीन पे दिखाना है, जैसे मान लिया इस स्क्रीन पे आपको ये इमेज को क्लिक करना है, तो इस इमेज को हमने सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करके इसको हमने यहाँ पे, अब ये बोलते वक्त अब आप इसका इन एनिमेशन आप चाहते हैं कि वो ऊपर से नीचे की तरफ आए तो स्लाइड डाउन क्लिक करेंगे तो ये ऐसा आएगा। आप फिर बैक करें इसको, बैक करके अब इसका हम overall animation, out animation, out animation की ये जब आपने इसके बारे में बता दिया तो वो स्लाइड अप हो जाए तो ये स्लाइड अप हो जाएगा। तो आप देखिए ये कैसा दिख रहा है, हम इसको थोड़ा बैक करके देखते हैं। तो ये जैसे ये ट्रांसफार्मर वाला पोर्शन गया, अब हम इसको प्ले कर लेते हैं। तो देखिए ये जो इमेज था, अब इस आपके बोलते वक्त ये पीछे स्क्रीन पे ये इमेज आ गई है, फिर ये ऊपर की तरफ स्लाइड कर गई। तो ये बेसिक है। अब अगर आपने मोबाइल से कुछ ट्यूटोरियल बनाया है, मोबाइल में आपकी बहुत सारी पर्सनल चीज़ें भी हैं और आपको ऐसा लगता है कि हमको उसको हाइड करना है, तो जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे एक आ, मोबाइल का स्क्रीन मैं ले लेता हूँ, इसमें आखिरी में जहाँ से हमको कुछ पोर्शन अगर डिलीट करना है या कुछ पोर्शन हमको नहीं दिखाना है, हमने मीडिया लिया। अब हम ऐसा कुछ एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ कि मैंने जैसे A D B screen recorder से कुछ ये हमने मोबाइल की स्क्रीन ले ली। अब इस मोबाइल की स्क्रीन में मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, आगे ये ऐड किया है मैंने। अब मोबाइल की स्क्रीन को अब मैं यहाँ से वापस लेता हूँ ये। अब इसको देखते हैं कि अब जैसे ये आप मोबाइल की स्क्रीन में आपको ऐसा लगता है कि ये पोर्शन हमको शो नहीं करना था, तो क्या करेंगे कि या कुछ पोर्शन आपके कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ डली हुई आपको शो नहीं करना है, तो आप क्या इसको सेलेक्ट करिए, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हम लेयर पे क्लिक करेंगे, लेयर पे क्लिक करके हम ओवरले पे क्लिक करेंगे, क्लासिक स्टिकर पे जाएं, जो भी स्टिकर आप लगाना चाहते हैं, जैसे हमने यहाँ से मान लिया एक क्लासिक स्टिकर, कुछ हमको लिखा हुआ पोर्शन हटाना है, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, तो ये ऐसा आपकी स्क्रीन पे ये आ गया। आप इसको जब सेलेक्ट करेंगे, इसको जैसे ये मान लिया मेरे को टाइम को हटाना है, तो मैं यहाँ पे इसको साइज को छोटा बड़ा कर सकता हूँ। इसको हमने यहाँ पे इसको हटा दी। अब ये कितने समय तक आप चाहते हैं तो इसके हम साइज को कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितने लंबे समय तक हम चाहें कि इसका कि ये छिपा रहे तो हम यहाँ से स्टिकर को यहाँ से काट सकते हैं। आप यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे कोई भी, आप कितने भी लेयर यहाँ पे टेक्स्ट के, हैंडराइटिंग के, मीडिया के कोई इफेक्ट डालना चाहते हैं वो सब ला सकते हैं। मीडिया में अगर आपको ऐसा लगता है कि हम यहाँ पे कुछ और इमेज को हम डालना चाहते हैं या कुछ हम ऐसा चाहते हैं कि हमारा कोई सब्सक्राइब करे या उसका हम कुछ बटन डालना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यहाँ से इसको कर सकते हैं। तो ये यहाँ से जो भी आप लाना चाहें कि अगर हमको यहाँ पे कुछ ऐड करना है, जैसे ये बैकग्राउंड स्क्रीन पे यहाँ पे हमको ये डालना है कि ये फुल स्क्रीन पे आ जाए बोलते वक्त बीच में, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये जो पोर्शन है फुल स्क्रीन वाला इसको हम सेलेक्ट करते हैं। इसको हमने यहाँ से क्या किया, सेलेक्ट किया, इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो ऐसा आएगा। अभी ये ऑफ है, आप अपने हिसाब से साइज को बड़ा कम कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं, लेकिन इसके राइट हैंड साइड में जो फुल स्क्रीन का साइन है इस पर करेंगे तो ये फुल स्क्रीन पे ये चीज़ आपकी वो दिख जाएगी। तो आपका वो वीडियो चल रहा है, बोलते बोलते क्या होगा कि ये फुल स्क्रीन पे ये चीज़ पोर्शन यहाँ पे आ जाएगा।
यूट्यूब पे या
इसका मैंने सब वॉल्यूम कम कर देता हूँ। अब इसको प्ले करके देखिए, ये चलते चलते तो ये आप देख सकते हैं कि जो भी हम चाहें यहाँ पे फुल स्क्रीन पे ला सकते हैं। तो दोस्तों ये था Kinemaster का बेसिक। अब इसको अगर हमें सेव करना है, जो भी हमने Kinemaster पे हमने बनाया है, तो हमें क्या करना है कि सेव वाला बटन जो है उस पर क्लिक करना है, वो है ये बटन। इस बटन पे जब हम क्लिक करते हैं तो ये ऐसा आ गया, ये अब सेव हो गया जो हमने बनाया, ये लेटेस्ट वाला जो है, ये कौन सा, ये जो हमने अभी बनाया था ये पोर्शन, ये हमारा लेटेस्ट है। अब इसका हमको चाहते हैं कि इसका नाम हम कुछ रख दें, तो इस पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए अनटाइटल्ड 4 लिखा हुआ आ रहा है। हम इस पे क्लिक करेंगे अनटाइटल्ड 4 पे, इसको हम डिलीट करते हैं और इसका कुछ हम नाम दे सकते हैं, जो भी अगर आपने किसी चीज़ से रिलेटेड बनाया है, जो भी नाम लिखना चाहे, हमारे लेक्चर 1, और इसको ओके कर दें तो अब इसका नाम सेव हो गया है लेक्चर 1। जब ये आ गया, आपको फिर से प्ले करके देखना है तो आप यहाँ प्ले के बटन पे जाएंगे तो
दोस्तों आज हम पढ़ते हैं कि हमें ट्रांसफार्मर की क्या ज़रूरत पड़ती है। एक्चुअली जो जनरेशन होता है इंडिया में वो 11 किलो वोल्ट का होता है और जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो।
तो ये आप प्ले करके देख सकते हैं। अब इसको जब हमको एक्सपोर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे शेयर वाले साइन पे क्लिक करते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन हैं कि यहाँ पे full H D, quality H D. आप ध्यान दें कि आप जितने हाई रिजोल्यूशन में इसको रखेंगे वो उतना ज़्यादा स्पेस लेगा। तो ये जैसे जितनी भी देर का है आप इसको क्वालिटी एच डी या फुल एच डी पे करते हैं तो ये स्पेस जैसे जैसे आप नीचे एच डी पे आएंगे तो ये eight seventy three M B का हो गया,
है ना, स्टैंडर्ड पे जाते हैं 540 पिक्सल्स पे तो ये 540 MB का हो गया, 360 पिक्सल्स पे जाते हैं 252 MB का हो गया। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कितने पिक्सल्स में रखना चाहते हैं। अगर आपकी नोट्स में अगर कहीं छोटा-छोटा लिखा हुआ है तो इसका, इसको हम उसके हिसाब से पिक्सल्स को सेट कर सकते हैं। ये फ्रेम रेट है, ये बिट रेट जो है, फ्रेम रेट 24, 25, 30 जो भी आप सेलेक्ट करके देखेंगे बहुत जरा जरा सा फर्क आता है। अगर आपका वीडियो डांस के ऊपर है तो डांसिंग स्टेप में आपको वहाँ पर फ्रेम रेट अधिक रखना पड़ता है, बिट रेट जो है आपको इसके हिसाब से चेंज करना पड़ता है। बिट रेट जैसे point nine four M B P S है, इसको हम बढ़ा घटा सकते हैं आप अपने ऊपर। मान लिया कि अभी हमने one point three six M B P S है, अब अगर हम वन पॉइंट सिक्स नाइन करेंगे तो आप देखिए फोर फिफ्टी एम बी का हो गया, इसको थोड़ा सा कम करेंगे थ्री हंड्रेड एटीन एम बी का हो गया। ये डिपेंड करता है आपके वीडियो के ऊपर कि आपने इसको कितने फ्रेम रेट पे सेट किया हुआ है। अब हम इसको जैसे इसको मिनिमम हम ऐसा रख लेते हैं पॉइंट सिक्स तो वन फिफ्टी वन एम बी का हो गया। अब हम इसको एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो जैसे एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये प्रोजेक्ट जो है एक्सपोर्ट होने लगा। इसमें थोड़ा सा समय लग जाएगा, तो इसका तब तक वेट कर लेते हैं एक्सपोर्ट होने का। एक्सपोर्ट होने के बाद वो इस तरीके का यहाँ पे आ गया है। मैंने एक दूसरे वीडियो को यहाँ पे एक्सपोर्ट जो किया हुआ था उसको मैंने यहाँ पे दिखा दिया। अब यहाँ पे एक्सपोर्ट करने के बाद अब यहाँ हमको क्या करना है कि ये जो यहाँ शेयर वाला बटन है इस पे क्लिक करना है। आप फिर से प्ले करके देखना चाहें तो ठीक है, अदरवाइज आपको यहाँ पे शेयर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे कि आपको इसको यूट्यूब पे डालना है, फेसबुक पे डालना है, या आपको ड्राइव में सेव करना है, किसी को जीमेल से भेजना है, इंस्टाग्राम पे भेजना है, व्हाट्सएप पे भेजना है। तो यहाँ से हम जिस पे सेलेक्ट करेंगे वहाँ चले जाएंगे। अगर आपने यूट्यूब के लिए बनाया है, यूट्यूब पे क्लिक करेंगे तो आपका उस मोबाइल में जिस भी चैनल से आपका यूट्यूब है वो उस पर इसकी डिटेल्स को अपलोड करेंगे। यहाँ पे टाइटल, डिस्क्रिप्शन, ये सारी चीज़ें वहाँ से चली आएंगी। तो इसको अभी यूट्यूब का मैंने एक अलग ही ट्यूटोरियल बना रखा है, तो मैं इसको अभी यहाँ पे अपलोड करके नहीं बताता हूँ। वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि यूट्यूब पे कैसे हम वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, तो वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था Kinemaster का बेसिक। अब इसके दूसरे वीडियो में मैं थोड़ा अपडेटेड में मैं आपको बैकग्राउंड म्यूजिक डालना आपको सिखाऊंगा या बैकग्राउंड वॉइस ओवर डालना बताऊंगा कि कैसे हम वीडियो में पीछे से बैकग्राउंड को ऐड कर सकते हैं। और इसी में Kinemaster एडवांस में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम क्रोमा इफेक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा हमने आपको इंट्रोडक्शन में बताया कि आपके बोलते वक्त पीछे की स्क्रीन को अगर हम बैकग्राउंड जो है उसको हम चेंज कर सकते हैं, तो क्रोमा फीचर के बारे में है, तो वो मैं बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको आज का ये ट्यूटोरियल, आज का ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर ये पसंद आया तो हमारे चैनल The RajneeshKarn और मिशन एजुकेशन को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हम यहाँ पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जब भी हम ऐसे वीडियो आपके लिए अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो ध्यान से देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।